असलाम आलेकुम कैसे हैं आप I hope कि आप ठीक होंगे थाइरिस से होंगे और चंगे भले होंगे जिंदगी को इंचुआई कर रहे होंगे जिंदगी एक बार मिलती है बार बार नहीं तो मेरे प्यारे विवर्स इस फरक शाम का टाइम हो चुका है तकरीबन चार बज रहे हैं और हमारा टी टाइम शुरू हो चुका है तो चलिए मैं चाय बनाती हूं चाय के लिए मैंने पानी चड़ा दिया अब इसमें पती एड़ करूंगी जी विवर्स में इसमें पती एड़ कर चुकी हूं और अब इसमें आल पर दूद एड़ करूंगी और जेनाबिदा मैं कम मनाही फात्मा के कितने गर्मी दाने हो रहे हैं और निशान भी हो रहे हैं ये देखिए जी तो आज मनाही फात्मा बगार शट के है और अम्मी इस वक्ती दर्वाजे में जाके बैठी हुई है क्योंकि अम्मी को बहुत गर्मी लगती है और ये देखें जी दुपैर का टाइम है दूप निकलिए यानि शाम चार बच रहे हैं चार बच एक का टाइम है और मैं इस वक्ट चाय बना रही हूँ मनाही फात्मा जो है वो अम्मी को देख रही है दर्वाजे में अम्मी बेठी हुई है मनायन फात्मा गेट जाओगी और मैं इस वक्त दुबारा किचन में जा रही हूँ ये मैं किचन में आ चुकी हूँ और चाय अच्छे से पढ़ गई है और मैं अपनी फीकी चाय निकालूंगी और थोड़ी सी अम्यबू के लिए चीनी आड़ करूंगी उनको भी शुगर है लेकिन फिर भी मिठी चाय पीते हैं उनको बोली के चाय वाली टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो उनके लिए थोड़ी समें शुगर एड़ करती है ये बच्चे मदर्से से आ रहे है ये अरूज और आमना भी मदर्से से आ रही है इनकी चाय बज़े चुट्टी हो जाती है तो दूनों बच्चे हमदर्से से आ रहे हैं तो दीवर्स ये चाय अच्छे से बन गई है और इस वा मैं अपनी चाय निकालूंगे चाय मैंने अपनी निकाल ली है ये रही और अभी जो है मैं वो अम्मी की और अभू की चाय में साल रही हूं विवर्स अम्मी अभू की चाय निकाल दे है मैंने और ये जीरा प्लस बिस्किट ये विवर्स अम्मी अभू की चाय और जीरा प्लस बिस्किट ये अम्मी और अभू को में चाय देने जा रही हूं आज है अम्मी यह एंपू को चाए देने नियुक्यक है कर दिए.. आपले वी एप्भु को चाहे दे जाए है अप्ले में चाहे चाहे विद्वधर लेते हु और में पावूत है अब को मैंने लाकश के दिए तून नहीं है.. existing है इस निग Djukwo.. आज मैं आप लोगों के साथ जो है मैं कीमा और आलू बनाओंगी और उसकी रेसिपी भी आप से शेयर करूंगी और इस व्लोग के साथ मुझे इचाज़र देजिए अल्लाहाफिस अपनी दूआ में मुझे याद रखेगा और मेरे चैनल को लाइक केजिए सब्क्राइब सब्सक्राइब के जिस अचाज के साथ रखेजिए।